नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे की रीपेस एच टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, रीपेस एच टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और रीपेस एच टैबलेट की वज़स से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे की रीपेस एच टैबलेट को लेते समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए, और किन कंडिशन्स में रीपेस एच रिपेस एच टैबलेट का उप्योग ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए और शरीर में सूजन को कम करने के लिए किया जाता है। लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वज़ा से लखवा लगने का, दिल का दौरा पढ़ने का और किड्नी खराब होने की समस्याएं होने का जोखिम अधिक हो जाता है। शरीर में लिवर, किड्नी और दिल से संबंधित बीमारिया होने की वज़ा से पैरो या शरीर के अन्य हिस्सों में सूजन हो सकती है। इसलिए सूजन को कम करने के लिए भी डॉक्तर रीपेस एच टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं। जिन व्यक्तियों को कोई किड्नी से संबंधित समस्या है या जिन लोगों की किड्नी अच्छी तरह से काम नहीं करती है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे की रीपेस एच टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में रीपेस एच टैबलेट की वज़से कोई सीरियस साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में Repase H Tablet की वज़े से चक्कर आ सकते हैं. सिरदर्ध हो सकता है, कानों में कुछ बजने की आवाज आना और आखों में धुंदलापन हो सकता है. इसके अलावा Repase H Tablet की वज़े से नीन अधिक आना, पेट में बेचेनी, दस्त और शरीर में कमजोरी हो सकती है. और शरीर में इलेक्ट्रोलाइट्स का संतुलन बिगर सकता है. इलेक्ट्रोलाइट्स जैसे सोडियम, पोटैशियम और कैल्शियम का संतुलन बिगर सकता है अगर आपको रीपेस एच टैबलेट को लेने के बाद शरीर में बहुत ज्यादा कमजोरी, चक्कर आना, मास पेशियों में एथन, उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और मुँ में सुखापन होता है तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए रीपेस एच टैबलेट की वज़र से शरीर में पानी की कमी बहुत ज्यादा हो सकती है अगर आपको रीपेस एच टैबलेट को लेने के बाद कोई भी असामान्य लक्षन होता है तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे कि रीपेस एच टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में रीपेस एच टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। अगर आप रीपेस एच टैबलेट को शाम के शाम के समय लेते हैं तो आपको रात के समय बार-बार पेशाब के लिए जाना पड़ सकता है। अगर किसी व्यक्ति को पेशाब नहीं आ रहा है, या जिन व्यक्तियों में प्रोस्टेट का साइ्ज बढ़ने की वजह से पेशाब कमा रहा है, ऐसे व्यक्तियों के लिए repass edge tablet का सेवन करना recommended नहीं है, और ऐसे व्यक्तियों को डॉक्तर की सला के बिना रीपेस एच टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको रीपेस एच टैबलेट के साथ-साथ नमक का सेवन कम करना चाहिए। स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए। और अगर आपके शरीर का वजन ज्यादा है तो शरीर के वजन को कम करना चाहिए। इसके अलावा ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंत्रण में लाने के लिए आपको रेगुलर एक्सरसाइस करनी चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि रीपेस एच टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। रीपेस एच टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तिओं में अलग-अलग हो सकती है। इसलिए आपको Repase H Tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना Repase H Tablet को नहीं लेना चाहिए। अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं रीपेस H Tablet को ले सकती है या नहीं। प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए रीपेस H Tablet का सेवन करना रेकमेंडेड नहीं है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को रीपेस H Tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को रीपेस एच टैबलेट को नहीं लेना चाहिए.